सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट theperfectclasses में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर 1 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। class 8 की worksheet है, सब्जेक्ट है science, six of July 2021 की worksheet है। स्टूडेंट्स नेम लिख लेंगे, टीचर्स नेम लिख लेंगे सभी बच्चे, ठीक है। पार्ट्स ऑफ प्लांट पढ़ते हैं आज हम, पौधों के भाग। A plant consist of different part. एक पौधा उसमें विभिन्न भाग होते हैं, ठीक है, या ये कह सकते हैं एक पौधा विभिन्न भागों से बना होता है। The part of plant above ground is called the shoot system. ज़मीन से ऊपर वाला पौधे का भाग क्या कहलाता है? शूट सिस्टम कहलाता है, ठीक है बच्चों। This include stems, branches, leaves, flower and bud. इसमें क्या क्या चीज़ सम्मिलित होती है? इसमें तना, ठीक है, शाखाएं, पत्तियां, फूल और कली, ये सब सम्मिलित होते हैं क्योंकि ये भूमि के ऊपर होता है, ठीक है, लैंड के ऊपर होता है ये part. The part of plants below ground is called root system. और जो भाग ज़मीन के नीचे होता है उसे क्या कहते हैं हम? उस भाग को रूट सिस्टम कहते हैं, जड़ तंत्र कहते हैं। This includes root and root hairs. इसमें क्या होते हैं? इसमें जड़ होते हैं और रूट हेयर होती हैं, जिन्हें बोलते हैं हम मूल रोम, वो होते हैं। Functions of different part of plants are, जो कार्य हैं विभिन्न पौधों के वो क्या हैं उन्हें हम देख लेते हैं। पहला बता रखा है स्टेम, ठीक है, पौधों के जो विभिन्न भागों के फंक्शंस होते हैं, स्टेम तने का क्या काम होता है? It help in upward movement of food, water and minerals to different part of plant. ये भोजन, जल और खनिज लवण को पौधे में ऊपर की तरफ अलग-अलग भागों तक पहुंचाने में मदद करता है तना जो होता है। लीव्स, पत्तियों का क्या काम होता है? Prepare food for plant by photosynthesis and this food is stored in different parts of the plant. ये पौधों में प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन का निर्माण करता है, ठीक है, और ये भोजन पौधों में विभिन्न, मतलब ये जो पौधों के पौधे के जो विभिन्न भाग होते हैं उसमें ये उसके भोजन को संचित रखता है, उसे इकट्ठा करके रखता है, उसको मतलब स्टोर कर लेता है। फ्लावर, फूल जो होता है, it consist of sepals, petals, stamens and pistils. इसके चार भाग होते हैं, कौन-कौन से? बाह्य दल, पुंकेसर, स्त्री केसर, ठीक है, ये सब होते हैं, और पंखुड़ी।
It helps in reproduction, ये उसे जनन में मदद करती है। रूट्स, जड़ें क्या होती हैं? एब्जॉर्ब, ये क्या काम करती हैं? Absorbs water and minerals from the soil, ये मिट्टी से जल और खनिज लवण को अवशोषित करती हैं, एब्जॉर्ब करती हैं, ठीक है। अब देखिए बच्चों, क्वेश्चन है यहाँ पर, चेक your self. First है label the plant parts in the following picture. आपको ये जो चित्र दिया हुआ है इसमें आप इन्हें लेबल कीजिए, नाम दीजिए पिक्चर्स में जो पौधों के पार्ट्स दिए हुए हैं। Also mark the root and shoot system of the plant. और पौधे में आप ये भी बताइए कि रूट सिस्टम कहाँ पर है और शूट सिस्टम कहाँ पर है, उसे भी मार्क करना है आपको। तो देखिए ये पूरा पौधा दिखाया हुआ है, ठीक है। अब ये क्या है? ये लीफ है बच्चों। ये क्या है? ये फ्लावर है, ठीक है, फूल हो गया। ये क्या हो गया? ये तना हो गया, ठीक है। ये क्या है? ये फ्रूट भी हो सकता है और ये बड, कली भी हो सकती है, ठीक है। फूल खिलने से पहले जो कली होती है वो भी हो सकती है, फ्रूट भी हो सकता है। ये दोनों ही पार्ट्स हैं आपके उसके। तो आप ऐसे करके स्लैश डाल के ऐसे लिख देना, दोनों एक लिख देंगे तो भी चल जाएगा। ये क्या है? ये सारी क्या है? ये जड़ें हैं, ठीक है, रूट्स हैं। तो देखिए बस ज़मीन से नीचे का ये भाग जहाँ मैं अंडरलाइन कर रही हूँ, इससे नीचे का ये इतना भाग, ठीक है, ये इतना यहाँ तक जहाँ तक जड़ें आ रही हैं, ये तो हो गया रूट सिस्टम। बाकी इससे ऊपर का यहाँ तक का भाग ये क्या है पूरा? ये है शूट सिस्टम, ठीक है। तो आप ऐसे लिख देना। ओके, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। What is the importance of stem to the plant? पादपों में तने का क्या महत्व होता है? तो ये worksheet में ही आप यहीं से लिख लीजिए, स्टेम हेडिंग डालना पहले, ठीक है, फिर लिखना it help in upward movement of food, water and minerals to different parts of plants. मतलब किस चीज़ में तना क्या मदद करता है? ये भोजन, जल और खनिज लवण को पौधे में ऊपर की तरफ विभिन्न भागों तक पहुंचाने में मदद करता है। ओके, क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। Why plants leaves are generally green in colour? ठीक है, कि पौधे की पत्तियां जो हैं वो सामान्यतः हरे रंग की क्यों दिखाई देती हैं या हरे रंग की क्यों होती हैं, ठीक है। तो इसमें बस आप एक लाइन में आंसर लिखना चाहें तो आप बस ये लिख देना, यहाँ से यहाँ तक। बच्चे कहते हैं मैडम इतना लेंदी क्यों लिखवा दिया, तो इसलिए मैं शॉर्ट में ही बता रही हूँ। जो शॉर्ट में लिखना चाहते हैं वो बस एक लाइन में लिख दीजिए। Leaves look green because of the presence of chlorophyll. पत्तियां जो हैं क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण हरी दिखती हैं, ठीक है। लेंदी लिखना है, ज़्यादा मार्क्स का भी आ जाता है एग्जाम में, तो आप ये पूरा लिख सकते हैं। Chlorophyll is a great green, sorry great नहीं, green pigment that is found in green leaves. Chlorophyll एक ग्रीन पिगमेंट होता है, ठीक है। क्लोरोफिल हरे रंग का होता है जो कि हरी पत्तियों में पाया जाता है। Chlorophyll absorb sunlight and gives energy. Chlorophyll जो है सूर्य की रोशनी को एब्जॉर्ब करता है और ऊर्जा देता है। Leaves are known as the kitchen और फूड फैक्ट्री ऑफ प्लांट्स। पत्तियों को पौधों की खाद्य फैक्ट्री या किचन के तौर पर भी जाना जाता है, मतलब उसकी रसोई के तौर पर भी जाना जाता है, because photosynthesis take place in leaves, क्योंकि पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। Leaves look green because of presence of chlorophyll, पत्तियां जो है क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण हरी दिखती हैं। तो बस इतना एक लाइन में आंसर भी दे सकते हैं और पूरा भी लिख सकते हैं अगर आपको ज़्यादा लिखना है क्लास के अकॉर्डिंग तो। ठीक है बच्चों, तो आपकी worksheet सॉल्व हो गई। मिलते हैं नेक्स्ट video में। अगर आपको हमारी video पसंद आई है तो प्लीज़ हमारी video को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Okay student, thanks for watching.